हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक तो माई यूट्व चनल स्पिनिंग वील्स ओप युग वैल और आज हम आया हैं 36 टोयटा फ्रेंट्स सामने हैं टोयटा फॉर्टुनर 4x4 ऑटोमेटिक डीजल टॉप एंड वेरिंट फुली लोड़ेट विद फीचर्स एंड पावर पेक इंज चेक करते हैं क्या-काःफ इसके इंदर अविलेबल है और वीज़यव को स्टार्ट करते हैं तो लेट्स से और फंट matter है सबसे बहले हम बातकरने बहुत वाले हैं बीच में यहां आप देख आ और तोय ने की Q-shape में और यहां बड़ा-बड़ा फॉर्चुनल लिखा हुआ एकडम SUV की पूरी फील देने की कोशिश और आप देख रहोंगे भाई लाइट का आप सेटप देखो गए तो यह जो आपका पाट है लाइट में यह है डियारेल और यहां प्रोटेक्टर हेड्लेंब आपको मिलने वाले हैं एकडम वाइट लेडी में एकडम शांदार इसकी रोशनी रहने वाली है जब मैं आपको इकडम चला के दिखाऊं यहां पर आपको यह फॉगलेंब की पूरी ग्रिल बिल जाती है और यह जो है आपका यह है आपका फ्रंट का पार्किंग सेंसर और जो आप नीचे यह देख रहे हैं तो जब पार्किंग रैट्स आप आउन करेंगे तो यह लाइट भी ऐसा डियरल जलेगी तो एक डियरल से वो जला के दिखाता हूं और उसके साथ में मैं दिखाता हूं कि फॉगलेंब का कैसा लुक आता है आप देखिए वीडियो में छोटी फॉगलेंब से देखने में बहुत लेकिन उतनी ही तेजिन की सूपर ब्राइट लाइट है आप देख रहे होंगे बहुत अट्रेक् इसका लुक है एकदम जबर्दस मतलब ऐसा लगता है कि भाई लाखों दिलों की धड़कना है कि हर बंदे का मन होगा कि भाई स्वी ओ तो फॉर्ट में आपको दो पार्किंग सेंसर मिल जाते एक पार्किंग सेंसर आपका यहां पर और यह पार्किंग सेंसर जो है आप मैन है डबल फाइफ अठारा सो पच्छवन और ग्राउंड क्लियंस तो भाई कहने की कोई बात ही नहीं है देखी रहोंगे कितनी हाइट ज्यादा लग रही है 216 mm का ग्राउंड क्लियंस है और वील बेस की बात करें तो 2745 mm का वील बेस है तो यानि अच्छा कासा आपको कैबि मिलने वाला है विर्थ भी अच्छी मिलने वाली है और ग्राउंड क्लियंस तो मैंने आपको बता ही दिया है साइट प्रोफाइल में सबसे पहले हम बात करेंगे टायर साइज की और टायर साइज में आपको दिखाऊं तो टायर साइज है 265 60 r18 यानि यह 18 इंचिस का टायर है आप देख रहे होंगे सिल्वर क्रोम फिनिश में अलॉई भी लाता है देखने में एक नम स्टाइलिश और सॉलिड लग रहा है बहुत देखने में और यहां बीच में आपको टोईटा की बैजिंग मिल जाती है साइड में आपको यहां पर पूरे वील बेस के ऊपर अच्छी कासी लूग डालती है अच्छी कासी इसमें आपको पीछे का व्यू अच्छा कासा क्लियर दिखने वाला है इसके नीचे आप लैंप देख रहे हैं यह आपकी पडल लैंस होती है जो सीधा नाइच जमीन पर फोकस करती है जैसे ही आप डोर वगएरा ओपन करते तो पडल लैंस इसमें अवेलेबल हैं साइड में आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है और यह एक एडिशनल का पार्ट है जो आप देख रहे हैं कि पूरी इसकी कवरिंग क्रोम से हुए है जनली एक रोम हैंडल आपको आता है और इसके अंदर इसकी की होगे फोल्ड जो यह रिक्वेस्ट सेंसर है इसी से आप लॉक अनलोग कर सकते हैं इसको मैंने प्रेस किया तो यह अनलोग हो गई और लॉक करनी है तो इसी को मैं प्रेस करूँगा यह लॉक हो गई साइड प्रोफाइल आप एक पर पूरा देख लिजिए यहां पर आपको इसमें डोर वाइसर मिल जाते हैं प्रोम फिनिश के साथ आप उपर देख रहे होंगे देखने में काफी अच्छे लग रहे हैं और इधर हम यहां आ जाएं तो यह आपको बी पिलर आपको जो है मै मिल जाती है स्टार्ट से लेके और पीछे एंड दोनों ही साइड में एक रोम फिनिश अवेलेबल है बैक प्रोफाइल में एक बार बात कर लेते हैं कि क्या कुछ अवेलेबल है तो आप देख रहे होंगे भाई क्या स्टैलिस की लुक है पीछे की टेल लेंस आप एकदम अच्छी आपको प्रीमियम बूरी प्रीमियम फील देने की कोशिश करी गई है तोयटा नहीं इसमें और यहां बीच में आपको मिल जाती है पॉर्चुनल की नेम यहां पर टोयटा का लोगो पोर बाई-फोर यह वेरेंट है तो यहां पर लिखा है ई-4 सिगमा और मैं नीचे बात करूं तो आपको यहां पर बोट साइड में रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं और पार्किंग सेंसर की बात करूं तो एक दो तीन और चार पार्किंग सेंसर अवेलेबल है और यहां पर आप देख रहे होंगे तो यह नीचे स्किट प्लेट अवेलेबल है और अ स्पोईलर पूरा कह सकते हैं इसमें आपकी यहां पे लाइट भी स्पोईलर के अंदर और उपर आप देख रहे हों तो यहां पे आपको मिल जाता है शाक्फिन एंटीना और पीछे आई गया है तो एक बर इसका बूट भी ओपन करके देख लेते हैं और मैं आपको बता दू इसमें ऑटो सेंसिंग का भी option है कि जैसे में अगर मैं अपनी यहां पर करता हूं तो भी यह उसको सेंस करके और यह बूट ओपन करता है पहले बूट में देखते हैं कितना स्पेस अवेलेबल है आप यह देखिए रिमोट से मैंने इसका बूट ओपन किया है एकदम स्टै विदाउट फोल्डिंग दीज तू सीट्स तू नैंटी सिक्स लीटर का इसका बूट स्पेस है और यह दोनों सीट्स आप फोल्ड कर सकते हैं जैसा आपने देखा यह दिखी रहा होगा आपको वीडियो में सिंपल बस इसको यहां पर यह वाली सीट यहां पर अटैच हो जाती है जैसे आप देख रहें एक पूल से ही यह सीट आटमेटिकली फोल्ड हो जाती है और यहां पर इसको लगा दीजे तो अच्छा कासा बूट स्पेस हो जाता है और जो सेकंड रोह आप वह भी देख रहे होंगे 60-40 में वह भी स्पिट हो जाती है आप देख रहे हों यहां फ्यूल फिलर कैप और 80 लिटर का इसका प्यूल टैंक की कपैसिटी है और माइलेज अराउंड 8-10 यह रेंज करती है यहां उपर मिल जाते हैं आपको रूफ रेल्स एस्वी और रूफ रेल्स ना तो फिर तो मजा ही नहीं बिना रूफ रूफ रेल्स के तो है अश् इच्छी कासी वाइड एंट्री आपको इसमें मिल जाती है और सबसे पहले हम यहां देखेंगे एक यह आपको एंट्री स्टैप अवेलेबल है इस पर आप चड़के अराम से ग्रैब हैंडल पकड़कर अराम से कमफटेबली इसमें बैठ सकते हैं और बात करूं मैं यहां अच्छा कमफट भी है और यहां पर देखें तो आप इस डूर पैनल में देखेंगे चारों ही स्विच ऑटो अप एंड ऑटो डाउन है जनरली कार्स में खाली ड्राइवर साइड का जो स्विच होता है वो ऑटो अप डाउन होता है इसमें चारों स्विच ऑटो अप जो नाइट में बहुत अच्छी लगती है देखने में काफी अट्रेक्टिव लगती है जैसी दोर ओपन होता है लेधर राइट अपॉल्ष्री आपको इसमें मिल जाती है जो की देखने में काफी प्रीमियम लग लग रही है और स्कूप भी देखेंगे तो बहुत ब्लिट के साथ आता है लेधर रभी आता है और पियानो फेली फील भी है यहां से आप देखेंगे तो रहां से रैप्ड है तो बहुत जबरदस कॉम्बो के साथ आता है यह और बीच में यहां पे आपको लोगों मिल जाता है टो टोटा का टोटा स्टैंट फॉर disconnect और यह हो गया आपका माईडी की इंफोर्मेशन के लिए कि कितना चली है और इसके अंदर आप फीचर देखेंगे काफी सारे फीचर मिलेंगे डिटल स्पीड कौन सा डोर ओपन है क्या आपकी ट्यूल एकॉनमी है डिस्टेंस तो एमटी एको रेंज ट्रिपे ट्रिप भी तो बहुत सारे इंफोर्मेशन आपको इसके अंदर इसके मीटर में मिलने वाली है और ब्लू थीम के साथ आता है और आप देख रहे होंगे काफी अच्छा सा इसका टैको मीटर है यह टैको मीटर हो गया वहाँ पे स्पीडो मीटर 200 की स्पीड एकदम स्टैलिश देखने म पी लिखा हुआ है आप देख रहे हैं automatic version है इसलिए वहां पे पी लिखा हुआ है और cruise control की बात करूँ तो यह जो option है यह आप देख रहे हैं यह पूरा cruise control का पैंचल है इससे आप अपना पूरा items वगयरा का set up कर सक्ते हैं और यहां पे इसका यह ऐड़ eeln कि कन्सोल हो गयाँ फॉग लैफ और इद्धर आप देख रहे होंगे सारह स्ट पकोशना इपाई परल जाता है यह यह में आप देख रहे हों तो यह ऑ गया भाई अपना गेर का लिवर अब आप देख रहे होंगे कितना प्यारा गेर का नॉब है एकदम स्टैलिस सा सिक्स्पीड ऑटोमेटिक गेर बॉक्स के साथ ही आता है तो वहां जो मैंने आपको दिखाया था पी लिखा हुआ है जैसे मैं यहां पे इसे चेंज करूंगा गेर को तो वह आप आप आपको कंसोल म तो स्पोर्ट मुट दबाद दीजी कि इसके पूरे स्टीरो की सेटप की बात करें तो यह आपको एट इंचीस का सिस्टम मिलता है जो कि 11 स्पीकर के साथ आता है तो आप समझेए माइंड ब्लोइंग साउंड आपको मिलने वाली है इसके अंदर 11 स्पीकर आते हैं विद ट टेल जिसका सबसे पीछे दिगगी वाला है वहाँ पर भी अपको एक इसके अंदर वोफर मिलता है और यहां पर बूरा इसका एसका कंत्रोल इसका द्वाफिकर द्चेवर है एक और यहां पर आपको सिट्ष देख रहे हैं इसकी जो आगे की दोनों दो सीट से वह वेंटिलेटेट सीट से उसका जो आप एरफलो है वो इंसे बगरा कर सकते इंक्रीज इस तो आपको अच्छी का शीफ आने वाली है गर्मियों में लेटेटेट सीट्स जो एक पूरी अच्छे से वाग करती हैं यह आप देखे रहोंगे यह स्कौशन इसमें ऑप और जो आप और जो आप यह देख रहे हैं H2, H4 तो यह आपकी speed increase करने के लिए कि 2 wheel drive पे speed high, 4 wheel drive पे speed high, 4 wheel drive पे speed high और यह 4 wheel drive पे speed low तो आपको सारे इसमें option मिल जाते हैं यहां पे आपको 12 volt का socket मिल जाता है यहां जो आप यह globe box देख रहे होंगे इस पे लिखा हुआ है fortunate, two globe boxes के साथ आता है यह यह वाला जो globe box है यह आपका cooled होता है आप देख रहे है, space आप देख सकते हैं इसके अंदर, यह वाला air cooled है, उपर वाला globe box cooling के साथ available है और नीचे वाला normal और यह lock भी हो जाता है यहां पर आप अपनी दोनो water bottles वागे रख सकते हैं और यह आगे आपका arm rest with nice space अच्छा कासा space इसमें मिलने वाला है gear console मैंने आपको gear console के बार में पताई दिया, यह P, यह reverse, यह neutral और यह अपना D, normal drive के लिए sports mode भी इसमें available है और सबसे बड़ी बात है, automatic के साथ आपको यहां पर shift padders भी मिल रहे है, gear increase और decrease करने के लिए, यह वाला increase करने के लिए और यह decrease करने के लिए तो सारे यह option इसमें available है, amazing sound system, with जबरदस्त interior, यह जो उपर vanity mirrors आते हैं, यह light के साथ आते हैं, इसे open करेंगे तो यह light जलेगी, और ऐसा ही कुछ यहां पर भी है, इधर भी आपको vanity mirror मिल जाता है, with light, और यह night vision के साथ इसका back, rear view mirror आता है, तो light पढ़ते ही है, जो है, आपक इसको अपना effect दिखाएगा, rear view mirror, auto dim light के साथ आता है, यहां पर आप ऊपर देखें, तो यह हो गए आपका sun glass holder, और यहां बीच में बहुत ही प्यारा LED का setup, यह देखिए, जबरदस light जलती है, राद ने, bright LED light है, इसे off कर दीजे, यह right के लिए सिर्प, यह left के लिए, और यह जन्दली हेलोजन दे देते थे company, तो अच्छा ने लगता था, यह LED है तो बहुत प्यारा इसमें लुक आता है, हर तरफ gray bundle available है, पीछे भी दर जन्दली आप से देखा हुआ कि ड्राइवर साइड वाली जो है, उदर gray bundle नहीं होता, इदर हर तरफ अविलेबल है, gray bundle, यहां आपको light clock मिल जाती है, adjust करने के लिए option यहां available है, एस event है आगे 4, 1, 2, 3 और एक उदर, 4 AC events हो गए, safety के लिए इसमें 7 airbags available है, और ABS, EBD, सारे ही option आपको available है, hills, hill assist भी आपको मिलता है, ABS मिलता है, EBD मिलता है, traction मिलता है, यहां पर जो आप तीन options देख रहे हैं, यह तो आपका idle start stop, जो कि आजको आजकल आपने देखा होगा, mileage वगएरे increase करने के लिए red light पे, यह button को on कर देते हैं, तो automatically car stop हो जाती है, red light और clutch दबा के वापस start हो जाती है, और यह होगे आपका traction control, और यह जो है, यह है आपका limited sleep differential का option, इसमें क्या होता है, कि इसको on कर दिया, 4x4 आपक ताकि जो है, वो फटाक से वाँ से car निकल जाए, तो यही भाई 4x4 की feel होती है, असली यही features होते हैं company को जो premium बनाते हैं, यहाँ पे आप देख रहे होंगे कुछ buttons, जो यह वाला है, यह तो आपका fuel के लिए हो गया, यह आपका bonnet open करने के लिए हो गया, यह जो है आपका front parking sensors को off करने के लिए हो गया, और यहाँ पे आपको मिल जाता है यह पीछे के टेल गेट है वो open करने के लिए, और जो यह वाला है, बटन तो आप देखने हैं, यह diesel particular filter system है, front में अगर मैं space की बात करूँ, तो यहाँ पे आपकी 2-1L की bottles आ सकती हैं, और आप इसको ऐसे बंद भी कर सकते हैं, और इसको ऐसे open भी कर सकते हैं, और इसको बंद करने के बाद आप देखेंगे, तो इधर भी space available है, phone वगयर आप यहाँ रख सकते हैं, और doors में भी आप द तो space management में भी कोई problem नहीं है, यह आपका handbrick हो गया, और यह handbrick भी पूरा ही leather wrapped है, पीछे का door भी एक बार देख लेते हैं, यहाँ पर भी आपको soft touch मिलता है, पूरा का पूरा, और यह piano flash में, auto up and auto down के साथ, और एकदम leatherite appall free है, इसकी proper leather के साथ, space आप देखिए, तीन mobile रख सकते हैं, और यहाँ से charge कर लीजिए, और यहाँ पर आपको space मिल जाता है, समान दखने के लिए, और यहाँ पर भी आपको same, समान दखने के लिए, पीछे space मिल जाता है, पीछे के passengers के लिए आप देखिए, यहाँ पर आपको AC के vent मिल जाते हैं, दोनो AC के vent यहाँ आपको AC के वेंट मिल जाते हैं यह फर्ड रोप असंजर्स के लिए और पीछे की जो सीट्स हैं यह दोनों पीछे भी दिकलाइन हो जाती है और वहां पीछे भी आप देख रहोंगे तो आपको ऊपर लाइट को ऑप्शन मिल जाता है जो कि आपको पीछे केविन में भी साथ 4x4, Automatic, Top and Variant, Engine Power की अगर मैं बात करूं तो यह प्रिद्यूस करता है 204BHP and 500NM का टॉक तॉक आप देख रहोंगे 500 का बहुत जादा अच्छा कासा पावर आपको मिलने वाला है 500 के टॉक के साथ अच्छी कासी फील आजाएगी Automatic को ड्राइब करने की, हमने इसके पीचर के बारे में बात कर लिए इसके dimensions के बारे में और इसके क्या इसका engine power produce करता है वो सब हमने cover कर लिया अब सबसे important aspect की बात करते हैं जो है इसका price तो इसका price है एक showroom 40,03,000 और onward price की अगर मैं बात करूं तो 47,00,000 का आपको यह onward पढ़ने वाला है फरीदाबाद में मै description में यहां के sales executive के number दे दूँगा तो आप check out कर सकते हैं आपको मेरा यह video पसंद आयो हो तो video को like कीजेगा share कीजेगा और मेरे channel spinning wheels को subscribe कीजेगा और bell icon को ज़रूर दबाईएगा ताकि ऐसी important notification आपको आती रहे friends इस Fortuner का एक GRS variant भी आ चुका है market में जिसका review मैं अपने channel पे जल्दी करने वाला हूं उसके walkaround price, features and उसकी power के बारे में और detail में बताऊंगा तो जैसे ही मैं उसकी video बनाऊंगा आप check out कर सकते हैं मेरे channel spinning wheels पे